Hello everyone, welcome to Exam Insight. कैसे आप लोग? मेरा नाम है आकाश। आज की तारीख है 28 अगस्त 2023। शुरू करते हैं आज का daily current affairs. शुरू करेंगे रिवीजन से। रिवीजन करेंगे 26 जुलाई का। पहले रशिया का लूना स्पेसक्राफ्ट ये क्रैश हो गया है मून पे। आगे मध्य प्रदेश ने स्टार्ट की है learn and earn scheme. Brand ambassador बने हैं भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के बीपीसीएल के कौन? <clears throat> राहुल द्रविड़। अंतिम फंगाल ये रेसलर बनी है जिन्होंने second consecutive under 20 world title जीता है। इंडिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल ये कहाँ पे लॉन्च किया गया है? केरला में। लोकेशन तिरुअनंतपुरम। एक बुक है the life vision and song of Kabir, ये किसके द्वारा लिखी गई है? Vipul Rikhi. World most view live stream on YouTube कौन सा था? चंद्रयान 3। C R Rao legendary statistics ये गुजर गए। चलो पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल है किसने जीती है वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप जो अगस्त 2023 में हुई थी? वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप किसने जीती थी जो हुई थी अगस्त 2023 में? इसका सही जवाब है Magnus Carlsen, he is a world champion. किसको हराया? ठीक है, आर प्रज्ञानंदा को हराया। He is a 18 year old boy. ठीक है, वर्ल्ड चैंपियन कौन है? मैग्नस कार्लसन, इसको हराया। भारत के सबसे best, India's best chess player कौन है? डी गुकेश। इन्होंने एशिया चेस चैंपियनशिप ये भी जीती है। विश्वनाथ आनंद इंडिया के फर्स्ट ग्रैंड मास्टर है। ठीक है, इनको 1991 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था जो पहली बार अनाउंस किया गया था। आगे विश्वनाथ आनंद की बात करूं तो इनकी बुक है माइंड मास्टर है, जिनको पद्म विभूषण अवार्ड मिला है। ठीक है, ग्रैंड मास्टर अक्सर सुना है आपने, grand master, grand master. Grand master का किताब पाने के लिए आपको 2500 पॉइंट एक साल के अंदर लाने पड़ते हैं। मतलब एक साल, मतलब एक साल में आपके अगर 2500 पॉइंट बन जाते हैं तो वो ग्रैंड मास्टर बन जाता है। अभी भारत में लगभग 83 ग्रैंड मास्टर है। ठीक है, पहले थे विश्वनाथ आनंद, 75 वाले थे वी प्रणव, ओके, आगे चलो, अगला सवाल है। अगला सवाल क्या कह रहा है, भारत के कौन से प्राइम मिनिस्टर ने अभी ग्रीस में विजिट किया है 40 साल बाद? ग्रीस एक यूरोपियन देश है, ठीक है। इसका सही जवाब क्या है? नरेंद्र मोदी जी। अगर मैं प्राइम मिनिस्टर की बात करूं तो मोदी जी भारत के 14वें पीएम है, मनमोहन सिंह 13वें पीएम है, अटल बिहारी वाजपेयी 11वें पीएम है, 12वें, और इंदर कुमार गुजराल और इंदर कुमार गुजराल ये भारत के 11वें प्राइम मिनिस्टर है। आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत के 11वें पीएम कौन थे, 12वें पीएम कौन थे, या फिर करंट पीएम कौन थे, या फिर वो किस नंबर के पीएम है। प्रेसिडेंट की बात करूं तो द्रौपदी मुर्मू भारत की 15वीं राष्ट्रपति है। 14वें कौन थे? चौदहवें चौदहवें राष्ट्रपति थे राम नाथ कोविंद। तेरहवें कौन थे राष्ट्रपति? प्रणब मुखर्जी। बारहवें कौन थे? प्रतिभा पाटिल। ग्यारहवें कौन थे? ए पी जे अब्दुल कलाम। इनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है और थेसी थॉमस को बोला जाता है मिसाइल वुमन ऑफ इंडिया। कल मैंने सवाल पूछा था रितु करधल कौन है? She is a rocket woman of India. इन्हीं के बदौलत चंद्रयान 3 सक्सेसफुल हुआ था। इसरो के चेयरमैन है एस सोमनाथ। देखो यहाँ पे इनके अगर ड्यूरेशन की बात करूं तो एपीजे अब्दुल कलाम 2002 से 2007 में राष्ट्रपति थे, 2007 से 2012 तक प्रतिभा पाटिल राष्ट्रपति थी, 2012 से 2017 तक प्रणब मुखर्जी भारत के राष्ट्रपति थे, 2017 से 2022 तक रामनाथ कोविंद जी भारत के राष्ट्रपति थे और 2022 से लेके आगे 2027 तक बनने वाले राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू की बात करूं तो द्रौपदी मुर्मू ये संथाल ट्राइब से बिलोंग करती है, ये भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति है, पहली ट्राइबल राष्ट्रपति है और भारत स्वतंत्र होने के बाद बनने वाली ये एक राष्ट्रपति है।
अगला सवाल देखो, अगला सवाल है recently prime minister Modi ji ने गिफ्ट किया है Bidien shawl, Nagaland shawl and Gond painting किस लीडर को, किस देश के लीडर को, किस देश के समूह को ये चीज गिफ्ट की है? इसका सही जवाब क्या है? ब्रिक्स। ठीक है, ब्रिक्स लीडर को मोदी जी ने ये गिफ्ट दिया है। ब्रिक्स का फुल फॉर्म क्या है? Brazil, Russia, India, China, South Africa. South Africa में ब्रिक्स देशों की पंद्रहवीं मीटिंग अभी हो रही है। ठीक है, आसियान 2023 कहाँ पे हुआ था? इंडोनेशिया, जकार्ता में। जकार्ता इसकी कैपिटल भी है। एससीओ शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग हुई थी गोवा में। कहाँ पे हुई थी? गोवा में। वहीं पे पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो ये भी आए थे। एससीओ 2023 ये होने वाला दिल्ली में। जी ट्वेंटी ये भी होने वाला है दिल्ली में। क्वाड 2024 ये होने वाला है न्यू दिल्ली में। समझे? तो ये सब आपको पता होना चाहिए। नाटो की बात करूँ तो नाटो कहाँ पे होने वाला है? लिथुनिया में। वाले पहला Ayushman Bharat digital mission launch किया है, ठीक है, मिजोरम में। इसका नाम क्या है? आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन ये लॉन्च किया है मिजोरम में, इसका नाम है microsite, not Microsoft. Microsoft just ask ये क्या है? मध्य प्रदेश में। और UNFPA, United Nation Fund and Population Agency, जो पॉपुलेशन का मापदंड रखती है, इन्होंने जस्ट आस्क नाम का चैटबॉट ये इंस्टॉल किया है मध्य प्रदेश में। जुगलबंदी ये क्या है? एआई बेस लैंग्वेज है, किसने बनाई है? माइक्रोसॉफ्ट ने। लेक्सी क्या है ये? इंडिया का पहला चैटबॉट कौन सा है? लेक्सी। आगे चले, अगला सवाल देखो। अगला सवाल है सवाल नंबर पांच, ये क्या कह रहा है? तेलंगाना, तेलंगाना और कौन से इंस्टीट्यूट के साथ, कौन से संस्था के साथ ethics in artificial intelligence, artificial, artificial intelligence के मामले में नैतिकता रखने के लिए किसने समझौता या करार किया है? इसका सही जवाब है UNESCO, United Nation Education and Scientific Cultural Organisation, जिसकी स्थापना हुई थी 1946 में। एफएओ इसके कौन है चेयरमैन? फ्यूडोंगियो। यूनिसेफ के कौन है? कैथरीन रसेल। यूएन के कौन है चीफ? एंटोनियो गुटेरस। आप कमेंट कर लेना, ठीक है। Five permanent member of United Nation कौन है, ठीक है, उस देश का नाम लिख देना, कमेंट कर लेना। फूड देखो, हेडक्वार्टर की बात करूँ तो यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस में, एफएओ का हेडक्वार्टर है इटली रोम में, यूएन का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। चो और डब्ल्यूटीओ इन दोनों का हेडक्वार्टर है जिनेवा में। आपको बताना है, कमेंट करना है चीफ डब्ल्यूटीओ के और डब्ल्यूएचओ के। सवाल देखो, सवाल नंबर छः ये क्या कह रहा है? रिसेंटली कौन से भारत के नेवी चीफ ने समझौता साझा किया है फिलीपींस के साथ for white shipping information exchange? White shipping information exchange के लिए समझौता साझा किया है। नेवी के चीफ कौन है भारत के? आर हरि कुमार। अनिल चौहान कौन है भारत के? इंडिया के सीडीएस है, चीफ डिफेंस स्टाफ। पहले चीफ डिफेंस स्टाफ कौन थे? बिपिन रावत। मनोज कुमार कौन है? वी आर चौधरी कौन है? Army day, navy day, air force day कब होता है? ठीक है, आप ये कमेंट कर लेना। और इंडिया के सीडीएस तो ठीक है, मैंने बताया आपको, अनिल चौहान है। अगला सवाल देखो, अगला सवाल है, रिसेंटली एक टेनिस लेजेंड है, उसको इंफोसिस, भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनी, इन्होंने एज ए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इसका सही जवाब है राफेल नडाल। राफेल नडाल जो कहाँ से आते हैं? पेरिस से आते हैं, फ्रांस से आते हैं, ठीक है। इनके पास 22 ग्रैंड स्लैम मेडल है। सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम मेडल है नोवाक जोकोविच के पास। उसके बाद 22 नंबर पे कौन है? राफेल नडाल। उसके बाद 20 नंबर पे कौन है? रॉजर फेडरर। ये स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते थे, ठीक है। पहला ऑप्शन देखो लियोनेल मेसी, ये पहला ऑप्शन देखो लियोनेल मेसी जो अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं, ठीक है। बायजू ने इन्हें फीफा वर्ल्ड कप के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया था और लियोनेल मेसी के कार्यकाल में ही अर्जेंटीना ने कतार वर्ल्ड कप 2022 जीत लिया था। मैग्नस कार्लसन चेस के मास्टरमाइंड है। अभी इन्होंने ही चेस वर्ल्ड कप में आर प्रज्ञानंदा को फाइनल में हरा दिया। विक्टर एक्स आगे है विक्टर एक्सेल्सन और अकाने यामागुची। मैं आपको इसमें से एक बताता हूँ, बाकी का आप कमेंट कर लेना। विक्टर एक्सेल्सन वर्ल्ड चैंपियन है इन बैडमिंटन। सवाल है आपके लिए, अकाने यामागुची कौन है ये और ये किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करती है? कमेंट कर लेना। ओके, चलो आगे। आखिरी सवाल आज का, सवाल नंबर 8, ये क्या कह रहा है? अब एक रिपोर्ट रिलीज की गई है, वो रिपोर्ट है स्वच्छ वायु सर्वेक्षण। इसमें कौन से सिटी ने under category of 10 lakh plus population, जिसकी जनसंख्या 10 लाख से ज़्यादा हो, वो सिटी में कौन से सिटी ने टॉप किया है? इसका सही जवाब है इंदौर। इंदौर, ठीक है, इंदौर स्वच्छ सिटी है भारत की, डिजिटल एड्रेस सिटी है भारत की, ठीक है। सेकंड पे आते हैं आगरा, थर्ड पे आते हैं ठाणे जो महाराष्ट्र में है, चौथा है श्रीनगर, पांचवा है भोपाल। श्रीनगर की बात करूं तो श्रीनगर में तुलिप गार्डन है, निशान बाग है, शालीमार बाग है और जम्मू कश्मीर के गवर्नर है, मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर है Manoj Sinha. Thane, Thane creek Ramsar site है ये।
तो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी 1984 में। विच गैस लीक, आप कमेंट कर लेना कि 1984 में कौन सी गैस लीक हुई थी, उसके बाद 3800 से ज़्यादा लोग मर गए। और वो कंपनी का नाम भी बता देना, कौन सी कंपनी का प्लांट था वो। ओके, आगे देखो, ये है question of the day, again important है क्योंकि अभी तलाठी में भी ये सवाल पूछा था और सीजीएल में भी ये सवाल पूछा था। ये सवाल है स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, इसकी रैंकिंग अभी पब्लिश की गई थी under national clean air programme NCAP. ठीक है, तो सवाल था ये, इसमें कितने सिटी को शॉर्टलिस्ट किया था, ये सवाल है। ऑप्शन में देता हूँ आपको 131, 141, 151, 160, 161, ऐसे ऑप्शन एग्जाम में थे। ठीक है, तो ये सवाल आप कर लेना। इसी के साथ हमारा सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। Daily current affair video के लिए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Daily current affair update के लिए बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। आपका दिन शुभ रहे।